तो आज हम पढ़ने वाले हैं कि मनुष्य में लिंक करने धारन कैसे होता है मतलब कुछ बच्चे लड़के और कुछ बच्चे लड़किया क्यों हो जाती है तो इसके बारे में हम दीटियल से जानने वाले हैं तो देखिए फ्रेंड्स यह जो सारा खिल है वह होता है केवल औ को सी के मतलब का होता है यह जो मनुष्य है को बहुऑ को प्राणी है अब इसकी को कशिक लेएं मेजर्मेंट परने क्लिए तो हम ने सप्ष मदर्शीff से दिखां तो इसके anderen दिखाईब में ब्च्टियानिकों है लोर एक निए इसको बोलते हैं जो एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में गुणों को ले जाते हैं उसको अनुवांसी की बोलते हैं तो इसी का नाम दिया गया गुण सुत्र इसको क्रोमोसम बोलती है आपको समझ में आ गया होगा कि अंदर होती है जो मनिष्य होता है उसमें कितने गुर्षूत्र होते हैं प्रक्रति में उन सब में गुर्षूत्र की मात्रा अलग-अलग होती है समझते हैं मनिष्य में कितने गुर्षूत्र होते हैं त्याइब बात आते हैं मेल और फिमेल तो देखिए मेल ऑपिमेल हो दोनों में जो गुर्षूत्र होंगे ठीज सित्र होग है जैसे कि यहां पर इसे के वाद इस्ट उसके बाद मesकुर्ण सुट्र हो इसने वह होगा एक दो ऐसे करके 52 उसके बाद 23 ऐसी प्रकार इस प्रकार से जियान देंगे यहां पर ब्रिये नायरे का जो 22 टक्रा जो इसमें भी जो से लेकर 22 तक वो आतो सोम कहले सांट होगा क्योंकि देखा कि में जो 12 जोड़ होगा एक बाइस तक도 कारह वो यह ब्ल्कुर समाल होगे इसको समझाथ गुर्ष वोल जाता है अब आते हैं 23 नंबर देशनबर का बुर्षेसरी उत remem मेल में और फीमेल में दोनों अलग-अलग होगा इस कारण से इसको हेट्रोसम बोलते हैं ठीक है इस कारण से इसको क्या बोल जाएगा हेट्रोसम बोल जाएगा क्योंकि दोनों का जो गुर्षूत्र होता है वो अलग होता है ये तो था अभी सिंपल सा भी बता दिया हेट्रो उसको लाएंगे गुर्सुत्र बोलता है जो जो इसी प्रकार से और आगे समझते हैं इसको द्याद्धान देंगे यहां पर अब इसका डाइग्राम के माध्यम से समझेंगे इसको तब ज्यादा अच्छा से समझ में आएगा तो देखिए यहां पर जो गुर्सूत्र होता है उसको XSOS किया जाता है ठीक है एक्ससे सो करने का मतलब क्या है यहां पर आपको डिखाई दे रहा होगा कि जो क्रोमोसोम का डिख्राम होता है वो कुछ-कुछ X की तरह लिएटर होता है तो ध्यान देंगे यहां पर जो एक से इसमें नंबर का जो गुर्सूत्र होता है नर में मेल में वह एक होता है एक सा और एक होता है यह होता है इसमें होता है इसमें होता है इसमें कहने के मतलब एक से लेकर तक जितने भी गुर्सूत्र होंगे वह पुरा एक से रहेगा इसमें एक से लेकर 45 तक जो गुर्सूत् अगर यह नहीं रहता है जो इसको डिवाइट करता है नहीं तो पूरा जो मनिश्य होता है कि वाल और प्रिमेल होती नडिकिया होती तो यह जो है बहुत ही ज्यादा यहां पर देखे आको समझ में आ रहा होगा कि यहां पर देखे आपको समझ में आ रहा होगा कि यहां पर 45 प्लस एक इस इकवल टो कितना होगा जिसमें से 45 जो गुर्षूत्र होगा, वो क्या होगा? X गुर्षूत्र होगा, प्लस जो एक गुर्षूत्र होता है, वो कैसा होता है? Y होता है, is equal to XY, जो 23 नमबर के जो जोड़ा होगा, वो क्या होगा? तो कि यहाँ पर Y है, अब देखें, इसमें जो 46 के 46 गुर्षूत्र होगे, वो पूरा क्या होगे? पूरा X होगा, पूरा पूरा क्या होगा? इसमें X होगा, इसमें 45 गुर्षूत्र होगा, वो X होगा, और केवाल एक गुर्षूत्र होगा, वो क्या होगा? यहां पर यहां से समझते हैं यह मेल है यह फिमेल है यह मादा है यह जो है स्पर्म मतलब शुक्राणू है यह है फिमेल का अंडाणू जिसको इंगलीस में गैमेट बोलते हैं इसी को युगमक कहा जाता है मतलब मेल युगमक मतलब मेल युगमक माइवल युगमक यह फिमेल युगमक क्या होता है अंडाणू यह दुन Kollegen सुतर जाएगा मतलब जोड़े की रूप में नहीं पाया जाएगा जैंगे जैसे कि सी नहीं रहता है अब आपको समझ में आ गया हो अब देखिए इन दोनों पैरेंट है इन दोनों को भी यदी निशेचन की क्लिया होती है पर्टी लाजेशन क्लिया होती तब इस प्रकार्ट होगा माल लीजे यह जो शुक्रानु है जिसके पास एक्स है यह फिमेल के अनडानु के साथ अब निशेचन क्लिया है करती है तो यहां पे जो यज़ो बनते हो अगर यह यहां करती है इस शचन क्लिया होगा इस फिमेल जिसके पास वह यह दिनिशेचित करता है इसको इस अंडानू के साथ निशेचन किया होती है इसका क्या होगा इसका क्या है वाइ इसको भी लिए देता हूँ ध्यान देंगे इस प्रकारस से यह कम्प्लीट हुआ यह जो बना मतला जब सुकुरानू अधानों में आधा आधा था ना अब यूगमनज बनेगा मतलब यूगमक से जब यूगमनज बनेगे तब उसमें फिर से द्विगुणन हो जाएगा मतलब फिर से जोड़ा कुरूप में बन जाएगा जो किसमें जाता है संतान तो देखो यहां पर जो बनता है बच्चा वो ब्लस बनने के चांस है और 50% किसके ब्वास बनने के चांस है तो आप यहां पर आप समझ में आ गया होगा कि जैसे प्रकार से एक सिक्का होता है एक सिक्के की कितने पहलू होते हैं दो पहलू तो वह प्राइक्ता होती है यहां पर भी क्या होगा लड़के और लड़की होने क शम्भावना कितने परसंट रहेगी 50-50 परसंट तो यहां पर आपको अब बात समझ में आ रहा होगा कि यहां पर लड़का और लड़की होने में जो मेन भूमिका होती है वो मेल के वाई सुक्राणू मतला वाई गैमिट के उपर डिपेंड करता है मतला पूरा डिपेंड होत तो कहां से पैदाता रहेगा आपको यह बात समझ में आ गया होगा तो इसी प्रकार जदी कोई डाउट होगा इसमें तो आप बिल्कुल कमेंट में पूछ सकते हैं तो इसी प्रकार से नए-ने वीडियो अफ्लोड करता रहूंगा तो यदि आप मेरी चैनल पर नहीं है तो